Hello students, welcome to Global Online. This is Ankita Sood. So आज एक बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो आप सभी सेट उम्मीदवारों के लिए मैं लेकर आई हूँ, जहां पर हम बात करेंगे कि क्या Paper 1 में Current Affairs और जीके से रिलेटेड क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। अगर पूछे जाते हैं तो कैसे और कहां से आपको इसकी तैयारी करनी है। तो ये बहुत जरूरी है कि इस वीडियो में जो भी इंफॉर्मेशन मैं आपको दूंगी आप उसको ध्यान से समझिएगा। सो देखो स्टूडेंट्स, Paper 1 सबके लिए कॉमन रहता है एंड आपको ये भी पता होगा कि इसमें 10 यूनिट्स होती हैं। अब बच्चे पूछ रहे हैं कि क्या हमें अपने स्टेट के Current Affairs पढ़ने की जरूरत है या नहीं। तो देखो अभी मार्च में आपके पास Himachal Pradesh सेट और आसाम स्लेट का पेपर है 17 मार्च को, एंड उसके साथ ही अप्रैल में आप लोगों का महाराष्ट्र SET Exam होने वाला है। तो ये वीडियो आप सभी, अ, उम्मीदवारों के लिए मैं लेकर आई हूँ। तो देखो स्टूडेंट्स, क्या होता है, Paper 1 में आप लोगों से unit number 8 ICT, unit 9 people and environment और यूनिट 10 हायर एजुकेशन, ये तीन यूनिट से थोड़े बहुत बेसिक Current Affairs पूछे जाते हैं, लेकिन वो भी श्योर नहीं होता है। ठीक है, अभी हम जीके पर नहीं आए हैं, अभी मैं सिर्फ Current Affairs की बात कर रही हूँ। जैसे कि आईसीटी से रिलेटेड कुछ Current Affairs हैं, डिजिटल इनिशिएटिव्स हैं, वो एग्जामिनेशन में पूछे जा सकते हैं। हमारे एनवायरनमेंट को प्रोटेक्ट करने के लिए अभी जी ट्वेंटी में कुछ डिसीजंस लिए गए थे या फिर कुछ प्रोटोकॉल्स बनाए गए थे, तो उनसे रिलेटेड Current Affairs पूछे जा सकते हैं। और हायर एजुकेशन को बेहतर बनाने के लिए सरकार ने कुछ एप्लीकेशंस बनाई हैं, कुछ इनिशिएटिव्स लिए हैं, वो आप लोगों से पूछे जा सकते हैं। और वहीं अगर हम जीके की बात करें, उस पे जाने से पहले आपको बता दूं स्टूडेंट्स की Paper 1 बहुत इंपॉर्टेंट है, यही आपको सिलेक्शन लेने में मदद करेगा। एंड इसके बेस्ट प्रिपरेशन के लिए कंप्लीट कोर्स हम लेकर आए हैं, जो 100 में से आपको 80 प्लस स्कोर करने में हेल्प करता है। इस कंप्लीट कोर्स में डेली लाइव लेक्चर्स के साथ एग्जाम से पहले आपका पूरा Syllabus कवर करवाने की श्योरिटी दी जाती है। यहाँ पर आपको एमसीक्यूज एंड पीवाईक्यू प्रैक्टिस करवाए जाएंगे, मॉक टेस्ट अवेलेबल है एंड सबसे इंपॉर्टेंट है 2000 प्लस एमसीक्यू क्वेश्चन बैंक, जहां पर आपको सभी स्टेट्स के previous year questions, repeated and expected questions मिल जाएंगे, वो भी सॉल्यूशन एंड डिटेल्ड एक्सप्लेनेशन के साथ। आपको सिर्फ गिवन नंबर्स पर कांटेक्ट करना है एंड लाइव क्लासेस के लिए जल्दी से Global Online ऐप डाउनलोड कर लीजिए। स्टोर सेक्शन पर सर्च बार में आपको अपने कोर्स का नाम लिखना है, एचपी सेट या आसाम स्लेट, जो भी आपका कोर्स है उसका नाम यहाँ पर लिख की, लिख कर आप उसका ओवरव्यू देखिए। लाइव क्लासेस आपको यहाँ पर डेली 9 पीएम मिल जाएगी एंड स्टूडेंट्स मॉक टेस्ट और रिकॉर्डेड वीडियोस के लिए आप कंटेंट पर क्लिक कर सकते हो। ऑलरेडी रिकॉर्डेड वीडियोस हैं उन स्टूडेंट्स के लिए जो कि लाइव क्लासेस को अटेंड नहीं कर पाते हैं। इसके अलावा आपको mock test, 2000 MCQs and unit wise folders मिल जाएंगे आपके सभी सेट एग्जामिनेशंस में। बस आपको यहाँ पर अपने कोर्स का नाम सेलेक्ट करना है एंड उस कोर्स के अकॉर्डिंग यहाँ पर आपको सारी इंफॉर्मेशन मिल जाएगी। स्टूडेंट्स, इस एग्जामिनेशन के क्वालिफाई करने के लिए ये कोर्स आपके लिए बेस्ट है। एग्जामिनेशन के लेवल के हिसाब से ये बनाया गया है। इसके अलावा आपको कुछ भी पढ़ने की जरूरत नहीं है, इस चीज की मैं आपको श्योरिटी देती हूँ। ओके, सो इसी के साथ बढ़ते हैं discussion पर। सो Current Affairs मैंने आपको बता दिया एंड जैसे कि आप सभी स्टूडेंट्स जो हमारे लाइव क्लासेस ज्वाइन करते हैं उनको पता होगा कि हमने ऑलरेडी रिसर्च एप्टीट्यूड के बेसिक Current Affairs और आईसीटी के कुछ कुछ Current Affairs भी साथ में डिस्कस किए हैं। इसके अलावा आप बात करते हैं जनरल नॉलेज की। सो जनरल नॉलेज में बहुत बच्चे पूछ रहे हैं कि क्या हमारे स्टेट से रिलेटेड जीके हमें पढ़ना है और मैम आप कब वो करवाओगे। तो देखो स्टूडेंट्स, जीके से रिलेटेड क्वेश्चंस एग्जामिनेशन में Paper 1 में नहीं आते हैं। अब आप बोलोगे कि आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस देख रहे हो जहां पर आपको Current Affairs या जीके दिख रहा है, तो आप लोग अगर 2017 से पहले के करंट, 17 से पहले के प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस देख रहे हो तो वहां पर जरूर आपको जीके के सवाल दिखेंगे, क्योंकि 2017 से पहले पेपर का पैटर्न, पेपर का Syllabus सब कुछ बिल्कुल अलग था। लेकिन 2017 के बाद Paper 1 में सिर्फ आपके सामने ये 10 यूनिट्स हैं, जिसमें भी ये 3 यूनिट्स में से आप लोगों से Current Affairs पूछे जा सकते हैं, जिसके भी सिर्फ 10% चांस है, कोई इसमें ऐसा नहीं है कि Current Affairs आने ही हैं। और वो जो 10% चांस है उसके हिसाब से हम आपको, अ, कुछ-कुछ Current Affairs साथ में करवाते रहेंगे। इसके अलावा स्टूडेंट्स जीके बिल्कुल भी नहीं आता, तो मेरा यही मानना है कि अगर अभी भी आप लोगों को लग रहा है कि जीके पढ़ना ही है तो बिल्कुल समय बर्बाद अपना ऐसे में मत कीजिए, क्योंकि ये Paper 1 में जीके नहीं आता है। ठीक है, 2017 के बाद, 17 नहीं 2018 से लेकर के 2023 तक आपके अगर जितने भी पेपर हुए हैं, पूरे पूरे क्वेश्चन पेपर्स आप लोगों को हमारे इसी Global Online ऐप में जाकर मिल जाएंगे। पूरे पेपर को डाउनलोड करके पढ़िए, उसको ध्यान से देखिए, आपको अपने स्टेट से रिलेटेड एक भी Current Affair, एक भी जीके का क्वेश्चन नहीं मिलेगा। ओके, सो आई होप जो कंफ्यूजन आप लोगों को था उसका सॉल्यूशन मिल चुका है। एंड कोई भी जानकारी और चाहिए, कोई भी सवाल और है तो आप गिवन नंबर्स पर डायरेक्टली हमारी टीम से बात कर सकते हो। So thank you so much everyone for watching this video and I wish you all the very best.